केवल इन तीन बीजों के सेवन करने से आपका पाचन दुरुस्त हो जाएगा। भोजन खाते ही आपका पेट फूल जाता है, गैस, अपच, बदहजमी जैसी शिकायत से आप बहुत ज्यादा परेशान हैं। भोजन के बाद आपको इन बीजों को चबा चबा कर खाना है। साथ में आपकी जो कब्ज की समस्या से भी काफी हद तक राहत मिलेगी। इन बीजों में एंटी माइक्रोबियल, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण भरपूर मात्रा में होते हैं, जो आपकी पेट संबंधी समस्याओं को दूर करने में काफी ज्यादा मददगार होते हैं। दिन में आपको इन बीजों को कितनी मात्रा में लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। आज इस वीडियो के माध्यम से बहुत कुछ आप नया सीखने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें। वीडियो में बताई गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो प्लीज एक लाइक जरूर दीजिएगा, और यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिएगा बिना देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। बेसिकली हम देख रहे हैं कि आजकल लोगों में पेट संबंधी जो समस्याएं हैं बहुत ही ज्यादा कॉमन हो गई हैं, बहुत ही ज्यादा आम हो गई हैं। बहुत ज्यादा तला भुना या फिर मसालेदार चीजें खाने की वजह से, या फिर एक्सरसाइज बिल्कुल भी ना करने की वजह से, या फिर काफी लंबे समय तक एक ही जगह पर बैठे रहना, या फिर कभी-कभी अधिक खाना खा लेने की वजह से अक्सर लोगों में पेट फूलना, गैस, अपच, बदहजमी, खट्टी डकार आना आदि की समस्या काफी ज्यादा होने लगती है। और लोग इन समस्याओं से जैसे इनको पता चलती है तुरंत कोई ना कोई दवा का इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन यह जरूरी नहीं है कि आप इन छोटी-छोटी समस्याओं के लिए अपनी निर्भरता दवाओं पर बनाए रखें। आपकी किचन में भी कुछ ऐसी पौष्टिक और फायदेमंद चीजें मौजूद हैं, यदि आप उनका इस्तेमाल करेंगे तो आपको पेट में दर्द की समस्या या मुंह से संबंधित जो समस्या है उनको दूर करने में काफी ज्यादा एक कारगर होती हैं। और बहुत से लोग अक्सर माउथ फ्रेशनर के रूप में सौंफ है, छोटी इलायची है, इनका भी बहुत ज्यादा प्रयोग करते हैं। तो क्या आप जानते हैं अजवाइन, जीरा, सौंफ आदि के बीजों को यदि आप चबा चबा कर खाएं तो पेट में जाते जाते ही ये कमाल के फायदे दिखाने शुरू कर देते हैं। Saunf, Jeera और अजवाइन को खाने से आपका जो पाचन है वो बहुत अच्छा रहता है, आपका जो पाचन बहुत जल्दी हो जाता है। और इतना ही नहीं, इन बीजों को खाने से ब्लोटिंग की समस्या भी आपको नहीं होती है। और पाचन को सही रखने के लिए आपको इन तीनों बीजों का इस्तेमाल जरूर से करना चाहिए। इन तीनों बीजों को एक साथ चबाकर खाने से जबरदस्त फायदे होते हैं। और यदि आप इन बीजों को एक साथ चबा चबाकर खाना शुरू कर देते हैं तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को जबरदस्त फायदा पहुंचाते हैं। और इसके अंदर जो अग्निवर्धक गुण होता है, जिसको हम कार्बोनेटिव प्रॉपर्टी के नाम से जानते हैं, ये बहुत ज्यादा होती है, जो कि गैस को बाहर निकालकर ब्लॉटिंग की समस्या से काफी हद तक आपको राहत देती है। और पेट दर्द की अगर समस्या है उसमें भी ये काफी ज्यादा फायदेमंद होती है। और अजवाइन के बारे में आपको मैं जानकारी दे दूं, क्योंकि इसमें एक थाइमोल नाम का एक कंपाउंड होता है जो कि एंटी स्पास्मोडिक गुण से भरपूर होता है। एंटी स्पास्मोडिक गुण की वजह से ये हमारे पेट दर्द की समस्या से काफी राहत देता है। आपके डाइजेस्टिव मसल्स को ये रिलैक्स करने का काम करता है, उसमें क्रैम्प्स को ये दूर करता है। आपको गैस ब्लॉटिंग की जो समस्या है उसमें काफी हद तक आपको राहत देता है। और इसमें जो जीरा होता है ये आपके डाइजेस्टिव एंजाइम को रेगुलेट करने का काम करता है। यह भोजन को तोड़कर उसमें मौजूद पोषक तत्वों को सही से एब्जॉर्ब करने का काम हमारा जीरा करता है, इसलिए हमें इनको रेगुलरली इस्तेमाल करना चाहिए। आपको अपच की समस्या है, आपको दस्त हो रहे हैं या फिर मतली जैसी आपको शिकायत है, तो उन समस्याओं को दूर करने में जीरा काफी ज्यादा फायदेमंद होता है। आपकी गट हेल्थ को बहुत ज्यादा अच्छा रखता है। साथ में जो मॉर्निंग सिकनेस की जो समस्या होती है उसमें जीरा काफी ज्यादा फायदेमंद होता है। यदि हम सौंफ के बारे में बात करें तो सौंफ में जो फाइबर है भरपूर मात्रा में होते हैं, जिसके कारण ये आपके जो बावल मूवमेंट्स होता है उसको सही से बनाए रखने में काफी ज्यादा मददगार होता है। आपकी पेट में जो कब्ज की समस्या है, कब्ज की समस्या को दूर करता है। और सौंफ में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं, जो कि शरीर में फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से काफी हद तक बचाते हैं। यह माउथ फ्रेशनर का काम करता है और यदि आप इन बीजों को रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो यह हमारी सांसों में ताजगी को बनाए रखने में काफी ज्यादा मददगार होता है। और अजवाइन के बीजों में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी भी होती है, जो कि पेट की सेहत के लिए, गट हेल्थ के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। जीरे में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण काफी होता है, जो कि किसी भी तरह की पेट की खराबी को, पेट की सूजन को ठीक करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। आप जीरे को जब कच्चा चबा चबा कर खाते हैं तो इससे हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी है वो बढ़ती है, क्योंकि इसके अंदर इम्यूनोमॉड्यूलेटरी प्रभाव होता है जो कि इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। इसलिए जीरा जो इसके अंदर है वो बहुत ही जबरदस्त फायदे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए होता है। और इन बीजों का इस्तेमाल करने से आपकी जो सांस में बदबू की समस्या है या मुंह में दुर्गंध की समस्या है वो भी काफी हद तक सही होती है। इन पौष्टिक बीजों को चबाने से आपका जो पेट है आपको बहुत ज्यादा हल्का महसूस होगा। और आपको शायद जानकारी हो कि पेट में पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए तरह तरह की दवाइयां भी मौजूद हैं। यदि आप इन दवाइयों का इस्तेमाल रेगुलर करते हैं तो कुछ समय बाद इन दवाइयों के काफी ज्यादा साइड इफेक्ट भी दिखाई देने शुरू हो जाते हैं।
या फिर ये दवाई काम करनी भी बंद कर देती हैं। आपने देखा होगा अक्सर लोग कहते हैं कि हम इस कैप्सूल को खाली पेट खा रहे थे या इस दवाई को खाली पेट खा रहे थे, लेकिन अब ये काम करनी बंद कर दी है। तो ऐसी जो समस्या है वो इन बीजों के साथ में नहीं होती है। लेकिन आप यदि नेचुरल बीजों को लगातार इस्तेमाल करेंगे तो आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा और आपकी पेट संबंधी जो समस्याएं हैं वो काफी हद तक दूर होती हैं। हालांकि इन समस्याएं को यदि आप बहुत दिनों से पीड़ित हैं, इन समस्याओं में यदि इन बीजों को खाने के बाद भी आपको आराम नहीं मिलना है तो आपको किसी प्रशिक्षित आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह जरूर से लेनी चाहिए। अब हम बात करें कि आपको इन बीजों को कितनी मात्रा में कैसे और कब इस्तेमाल करना है, तो इन बीजों को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको इन तीनों बीजों को बराबर मात्रा में आपको ले लेना है और उन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और फिर इसमें से लगभग आपको एक छोटा चम्मच लेना है, मतलब लगभग उसमें पाँच ग्राम के आसपास आप बीजों का रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। खाना खाने के बाद इन बीजों को आप चबा चबा कर खाइएगा। इसको खाने से आपको जो है काफी जबरदस्त फायदे आपको देखने के मिलेंगे। और शुरुआत में आप थोड़ी मात्रा से ही शुरुआत करें और अपनी पेट संबंधी समस्याओं को देखते हुए धीरे-धीरे आप इसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं। लेकिन बेहतर रिजल्ट के लिए और यदि आप इनका रेगुलरली लंबे समय तक प्रयोग करने वाले हैं तो अपने नजदीकी प्रशिक्षित आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह आपको जरूर से लेनी चाहिए। और यदि आप प्रेग्नेंट वोमेन हैं तो आपको थोड़ा इन बीजों में लेने में थोड़ी सावधानी रखने की जरूरत है, क्योंकि प्रेगनेंसी में ये आपको नुकसान भी कर सकते हैं। इसके लिए जरूरी है कि जब भी आपको कोई गैस ब्लॉटिंग जैसी समस्या हो या फिर जब आपको जरूरत लगे, आप इन बीजों का इस्तेमाल आपको तभी करना चाहिए। तो इस तरह से आप इन बीजों को चबा चबा कर भी खा सकते हैं। और दो दूसरा तरीका जो आपको अपनाना चाहिए, आप इन तीनों बीजों का पानी बनाकर भी पी सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, इस बीजों को आपको एक चम्मच रात को सोते समय एक गिलास पानी में आपको उनको भिगोकर उनको रख देना है और सुबह उठकर इस पानी को आपको उबालना है। और उबालने के बाद इस पानी को आपको गर्मा गर्म ही खाली पेट इस्तेमाल करना है। यदि इस पानी को आप रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो पेट की समस्याएं वो काफी हद तक दूर होती हैं। आपका यह वजन कम करने में ये पानी काफी ज्यादा मददगार होता है। आपकी बॉडी को बहुत ज्यादा हाइड्रेट बना के रखता है, आपके शरीर में पानी की कमी नहीं हो पाती है, आपकी बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करता है। और यदि आप महिला ब्रेस्ट फीडिंग वाली महिला हैं तो यह दूध बढ़ाने का भी काम करता है। तो इस तरह से आप इसका इस्तेमाल करिएगा तो यह पानी काफी ज्यादा आपकी सेहत के लिए भी काफी ज्यादा अच्छा रहता है। और साथ में इस जो बीजों के अंदर जो प्रॉपर्टीज हैं, जो पोषक तत्व हैं, वो आपके पाचन तंत्र को काफी दुरुस्त रखते हैं, आपकी पेट की समस्याओं को काफी हद तक दूर रखते हैं, आपकी पेट की हर दिक्कत में काफी ज्यादा राहत देने का काम करते हैं।
तो इस तरह से आप इन बीजों का रेगुलरली इस्तेमाल बिना किसी रुकावट के कर सकते हैं। और पेट की समस्याओं के संबंध में मैं पहले बहुत सी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहें तो उन वीडियो को भी पूरा पूरा देख सकते हैं। दो वीडियो का जो लिंक है वो आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगा। और फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, और मैं उम्मीद करता हूं आज इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा। यदि आपने नया सीखा है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक देने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो भाइयों, यदि आप मुझे इस वीडियो के संबंध में या अन्य किसी वीडियो के संबंध में कोई अपना सवाल पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिखाई दे जाएगा, आप मुझे वहां जाकर फॉलो करिएगा और अपना सवाल पूछिएगा, वहां भी मैं आपको सेटिस्फैक्टरी आंसर जरूर से दूंगा। और फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं डॉक्टर ए के सिंह आपसे फिर मुलाकात करेंगे। इतने खुश रहें, सेहतमंद रहें और अपना ध्यान रखें। साथ में इस चैनल की सभी फायदे वाली वीडियोस को जरूर से देखते रहिएगा। यदि आप चाहते हैं पेट की समस्याओं का अंत कैसे करें तो आपको ये ऊपर वाली वीडियो देखनी चाहिए, और अपनी आंतों को हेल्दी बनाए रखने के लिए कौन से सुपर फूड का इस्तेमाल करें तो आपको ये नीचे वाली वीडियो देखनी चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।